हलो काईज, वेलकम डूटाइकी यासर यूटीब चैनल आज आज की स्टुडियो में तीन धमाके 10 स्माटफोन डील आप लोग के साथ में शेयर करने वाला हूँ तो क्या कुछ आपको फ्लिप कार्ट पे देखने को मिल रही है एक आपको 10,000 रुपे की रेट में डील देखने को मिल रही है एक डील आपको 25,000 रुपीस के राउन डेखने को मिल रही है तो कौन-कौन से स्माटफोन है, क्या कुछ आपको डिसकौंट डेखने को मिल रहा है कमplEAT detail देने वाला हूँ और अपने honest opinion भी आप लोग के साथ में शेयर करूँगा सो गाइस चलिए वीडियो स्टाउट करते है सो फ्रेंज वीडियो स्टाउट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको बता दूँए तीनों स्मार्टफोन डील जो भी मैं आपको बताऊँगा ये कभी भी आउट आउट स्टाउट हो सकती है इसका price point बढ़ सकता है तो definitely जबी भी अगर आप वीडियो देखते हो आपको डील पसंद आती है तो वीडियो देखने के बाद आप ये डील को grab कर लेना सबसे पहली स्मार्टफोन डील के अगर हम बात करें तो अगेन आपको देखने को मिलती है Poco की तरफ से Poco X4 Pro 5G स्मार्टफोन पे इसका 664 वाला विरेंड ऐसे तो 19,000 रुपे में लांच हुआ था लेकिन आज की डेट में बिना कोई बड़े सेल के यहां पर ये आपको जो 664 वाला विरेंड डारेक्ली मिल रहा है 16,000 रुपे में उसके उपर अगर आप ICICI बैंक के चेक एड़ेट कार्ड हो ये डेबिट कार्ड हो उससे पेमेंट करते हो 15,000 रुपे का डिस्कॉंड है एफिक्टिवली स्मार्टफोन ले पाओगे 15,000 रुपे में स्टिल अगेन अगेन मैं कहतो और आज की दिन भी आपर कहूंगा कि ये 15,000 रुपे में अन बीटेबल टैप का 5G स्मार्टफोन है ग्लाज बैक, 120 हर्स का अमलेट डिस्प्ले, स्नाप डरिगन 695 की बडिया परफॉर्मस गैमरा परफॉर्मस भी प्राइस पॉंड के साब से काफी सही है सेंसर्स वगरा में कोई कॉम्परमाइज नहीं है मी यू आइप यहां पर यह रन करता है 5000 अमेज बैटरी, 67 वाट का फास्ट ज़र आपको डब्बे में देखने को मिल जाते है तो कुल मिला क्या गेन काऊंगा 15,000 पे के आसपस का बजट है एक सॉलिड 5G और लंडर स्मार्टफोन परचेस करना है डेफिनेटल आज की दिन आप ये डील को ग्राप कर सकते हो नेक्स डील के अगर हम बात करें बजट में ये काफी सॉलिड डील है यहां पर ये डील ग्राप करने के लिए आपको कोई काट की भी ज़रूरत नहीं है ये डील आपको देखने को मिलते है मोटो की दरफ से मोटो जी फिफ्टी टू फोर जी स्मार्टफोन पे फोर सिक्स्टी फोर वाला वेरियंट ऐसे तो अरूंड साड़े तेरा चौदा जार पे में लॉंच वा था लेकिन आज की डेट में बिना कोई काट के डारेक्ली भी अगर आप कैश ओन डिलियूर पे जाके परचेस करते हो एफेक्टिवली आपको मिलेगा 10,999 मतब 11,000 पे की प्राइस पॉंट पे और वो प्राइस पॉंट पे हाइली रेकमेंडेड है लाइट वेट है पतला स्मार्टफोन है उसी के साथ में 90 Hz एफेशेट के साथ में पी ओलेट डिस्प्ले मिल जाता है बेजल्स वगरा बहुत कम है डिस्प्ले आपको जो कलर्स वगरा काफी बढ़िया देखने को मिलते है उसी के साथ में आपर आपको स्नाप ब्रेगेंड 680 की मैं काऊंगा डीसेंट परफोर्मेंस है हाँ गेमिंग होगर इतनी तकडी नहीं कर पाऊगे बढ़ डे-to-day टास में आपके सारे काम करके दे देगा 50 मेगा पिक्सल का टिपल एर कैमरा है 16 की सेलफी और कैमरा परफोर्मेंस भी मैं काऊंगा डूल स्टीडियो स्पीकर का सपोर्ट डॉल्बी एटमॉस के साथ में तो स्पीकर कॉलिटी डिस्पले आपको कमाल का मिलता है तो मल्टी मिडिया एक्स्पिरियंस आपका काफी तकड़ा रहेगा उसी के साथ में 5000 एमेज बैटरी 33W का फार्च ज़र आपको डब्बे में देखने को मिल जाता है तो कुल मिला कि अगर आप ऐसे टाप के यूजर हो जादा हेवी टास आप इस्तमाल नहीं करते हो मतब गेमिंग एडिटिंग अपने स्मार्टफोन पे नहीं करते हो आप बुल सकतर फ्लाक्षिप किलर टाप की डील है अंडर 25,000 रुपीस की रेट में यह आपको देखने को मिलता है पोको की तरफ से पोको F4 5G स्मार्टफोन 698 वाला विरेंड ऐसे तो आराउंड 28,000 रुपीस के आस पास कुछ लाँच होा था लेकिन आज की रेट में अगर आप जाओगे फ्लिप कार्ड पे तो डारेकले आपको मिल रहा है 25,999 मतब 26,000 रुपी में अगर आपके पास में ICS है बैंक का चैक के रेट कार्ड हो या ATM डेबिट कार्ड जो भी है उससे पेमेंट करते हो 2000 रुपी का फ्लाइट डिस्कॉंट है एफेक्टिफली स्मार्टफोन आप ले पाओगे 23,999 में तक 24,000 रुपी की रेट में और 24,000 रुपी में हाइली रेकमेंडेट है ग्लास बैक देखने को मिलता है बॉक्सी टाप का डिजाइन है 120Hz एफेक्टिट के साथ में AMOLED डिस्पले दिया गहे Snapdragon 870 की बड़ी या परफॉर्मेंस देखने को मिल जाती है स्टेबल चिपसेट है उसी के साथ में आपर Android 13 का अपडेट रॉलाउट होना यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है Ui14 भी आपको बहुत जल्दी देखने को मिलने वाला है और साथी में 64 Megapixel का ट्रिपल एर केमरा है सोला की सेलफी है और प्रामेरी सेंसर में आपको USB देखने को मिलता है अगर आप 24,000 अरपे के साब से देखोगे तो decent camera performance आपको यहाँ पर दिया गए उसी के साथ में sensors वगरा में कोई compromise नहीं है 4500 अमेज बैटरी के साथ में 67W का फार्च जर आपको डबे में देखने को मिल जाता है तो 23 से 24,000 अरपे का budget है आपको एक तगड़ा balance flagship के लिए टाप का smartphone चीए इसमें आप gaming पे अच्छी कर पाऊगे camera's भी decent मिल जाता है display अच्छा देखने को मिलता है तो definitely 24,000 उपीज में अच्छा smartphone है definitely इसकी तरफ आप देख सकते हो तो guys यह तीन smartphone deals ती जो के flip card पे इतने कोई बड़े sale वगरा नहीं चल रहे but still अगर आपका emergency में कोई smartphone purchase करना है 10,000, 15,000 या 20,000, 25,000 पे की rate में तो definitely यह तीनों में से अगर आपको कोई deal पसंद आती है तो आज क्याज deal को grab करने ना maybe कल के दिन इसका price point बढ़ जाए या out of stock हो सकते है वसके जाम जीक हम सक्षों ने बताना ही है आपको कैसी लगी क्या आपने इसमें से अल्रेडी कोई deal को grab कर चुके हो वीडियो देखने के बात करने वाले हो यह deal को लेके कुछ questions है कुछ queries है मझे पूश लिए ना नीचे comments में तो लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब कर देना ना मिलता आप सब्सक्राइब कसी वीडियो में चबता के लिए thank you